Hello everyone, welcome back to my channel. UP के उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का जो मामला था सुप्रीम कोर्ट में, जिस पे काफ़ी टाइम से सुनवाई चली थी और आज फाइनल डिसीजन आने वाला था, कल मैं उस पर वीडियो अपलोड करी थी। तो ये मामला जो है कटअप का मामला है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामला जो कटअप का मामला है, सिक्सटी और सिक्सटी फाइव कटअप जो वहाँ का high court Allahabad high court ने जो डिसीजन दिया था, उसी चीज़ को यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने भी सही ठहराया है। जो कट ऑफ सिक्सटी सिक्सटी फाइव है, उसी परिणाम के आधार पे भर्ती करना है। इसमें जो भी शिक्षा मित्र की याचिका थी उस याचिका को खारिज कर दिया गया। मतलब शिक्षा मित्रों ने जो वो किया था उसको जितनी भी अपील करी थी उसको खारिज कर दिया गया है। और साथ ही बीएड डीएलएड का मामला भी इसमें चल रहा था। बार बार इस पे चर्चा हो रही थी और लोगों का नज़र इस पे बना हुआ था। हालांकि शुरू से ही मैं बता रही हूँ कि यह मामला जो है कटअप का मामला था। हालांकि सुनवाई के दौरान बीएड डीएलएड मुद्दे पर भी भरपूर चर्चा हुई थी और उस समय न्यूज़पेपर वगैरह में भी देखे होइएगा कि पूरा ये दिया हुआ था कि वहाँ पे जज ने भी बहस के दौरान उस समय जो वकील बहस कर रहे थे तो बोला गया था, जज भी बोले थे कि इस टॉपिक पे तो कोई चर्चा ही नहीं करनी है, जब एनसीटीई ने बीएड को वन टू फाइव में एलिजिबल किया है तो फिर इस पे तो कोई चर्चा ही नहीं करनी है। तो फाइनली ये बात भी जो है ये भी क्लियर आज हो गई। और इन लोगों को मतलब बीएड डीएलएड वाला जो कोई बात था प्राथमिकता का, तो वो भी दोनों बराबर है, जैसे बीएड है उसी तरह डीएलएड भी है, बीटीसी भी है, तो कोई भी प्राथमिकता किसी को नहीं मिली है। और कट ऑफ जो है वो सिक्सटी सिक्सटी फाइव ही रहेगा। मतलब जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो डिसीजन दिया था उसको इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने सही ठहराया है। मतलब इन लोगों का शिक्षा मित्र का जो याचिका था उसको खारिज कर दिया गया है। तो वही एक छोटा सा अपडेट था इस पे। बिहार के छात्रों की भी पूरी तरह नज़र बनी हुई थी कि आज जो फैसला आने वाला था उस पर, तो फाइनली फैसला आ गया है। तो मैं मिलती हूँ फिर आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं और शिक्षा से रिलेटेड किसी भी स्टेट के न्यूज़ को देखने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी नया वीडियो आएगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे साथ बने रहें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।